Hello Friends, मैं हूं राज, आप देख रहे हो मेरे YouTube channel RM opinion. Friends, मेरा आज का जो वीडियो होने वाला है ये पूरी तरह से एक अलग किस्म का वीडियो होने वाला है। वैसे तो मैं इस चैनल पर हर वक्त यूट्यूब रिलेटेड वीडियो ही अपलोड करता हूं, मतलब यूट्यूब रिलेटेड इंफॉर्मेशन मैं यहां पर डालता हूं। उसे छोड़ के टेक्निकल रिलेटेड हर तरह का वीडियो, जैसे मोबाइल रिव्यू, गैजेट रिव्यू या फिर फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, ट्विटर, इस तरह का कुछ भी technical related, update related, setting related video मैं इस चैनल पर अपलोड करता हूँ। लेकिन आज का जो वीडियो होने वाला है ये टेक्निकल रिलेटेड लेकिन एक मोटिवेशनल वीडियो होने वाला है आपके लिए, YouTube motivational video. So video को एंड तक ध्यान से देखना। ये वीडियो नए यूट्यूबर के लिए और जिन लोगों के पास अभी मान लो वन मिलियन, टू मिलियन सब्सक्राइबर है, उन लोगों के लिए भी एक बहुत अच्छा हेल्पफुल वीडियो होगा। वैसे तो मेरा चैनल पर इतना ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है, तो शायद वन मिलियन सब्सक्राइबर जो चैनल होगा वो मेरा वीडियो नहीं देखेगा। लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ जिन लोगों के पास ये वीडियो जाएगा वो लोग इस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना। फ़ायदा आपको ही है, मैं आपको ज्ञान नहीं दे रहा हूँ, सिर्फ आपको अगवा कर रहा हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन पर भी क्लिक कर देना। Friends, एक्चुअली मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था, वो वीडियो भी YouTube motivational video था। वहाँ पर मैंने बताया था कि यूट्यूब एक लाख है, यूट्यूब एक किस्मत है। और वहाँ पर मैं ये भी बताया था कि सिर्फ यूट्यूब पर डिपेंडेंट मत हो और भी कुछ साइड में रखो। अगर यूट्यूब पर आप डूब जाओ तो वो आपको वहाँ से निकाल लेगा। क्यों बताया था मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। देखिए, नंबर वन, यूट्यूब ने क्या किया, चैनल मोनेटाइज हो या फिर ना हो, सारी चैनलों पर एडवर्टाइजमेंट डाल दिया। तो अभी यूट्यूब क्या कर रहा है कि जिन लोगों के चैनल अच्छा खासा चल रहा था, मान लो उनके पास 900, 950 ऐसे सब्सक्राइबर थे या फिर वन के सब्सक्राइबर थे, लेकिन उनका वॉच टाइम पूरे नहीं हुआ। 4000 आवर का जो वॉच टाइम होता है, मान लो उनका 3500 या फिर 3000 ऐसे वॉच टाइम आवर पूरा हुआ था। लेकिन बहुत जल्द उनका चैनल मोनेटाइज होने वाला था, लेकिन चैनल अच्छा खासा चल रहा था। तो यूट्यूब क्या कर रहा है, उन चैनलों को दबा दिया, मतलब उनके चैनलों पर इम्प्रेशन पहले जितना आता था उतना नहीं भेज रहा, इम्प्रेशन भेजना कम कर दी। क्यों? यूट्यूब चाह रहा है कि इन चैनलों को ज़्यादा देर तक रुके रखना है, ज़्यादा जल्दी इन चैनलों को मोनेटाइज नहीं होने देना है, क्योंकि अगर ये चैनल जल्द मोनेटाइज हो जाए तो हम लोग अभी जो एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर डाल के रेवेन्यू कमा रहे हैं उनके 55% क्रिएटर को देना पड़ेगा। तो जितने देर तक उन लोगों को रुके रखेंगे हम लोग, उतने देर तक इस एडवर्टाइजमेंट का पूरे रेवेन्यू हम लोग खा सकते हैं, मतलब अंदर कर सकते हैं। इतना अच्छी तरह से आप लोगों को कोई नहीं समझाएगा। नंबर टू, मान लो कुछ चैनल मोनेटाइज हो गया, मान लो उनके पास ये 1200 या फिर 1300 सब्सक्राइबर थे और उनके पास 4000 आवर वॉच टाइम हो गया था उनके चैनलों पर। 4000 आवर छोड़ दो, 4050 ऐसे ही पकड़ लो, ज़्यादा हो गया था वॉच टाइम, तो उन लोगों का चैनल मोनेटाइज हो गया था। थोड़ा थोड़ा करके उन लोग अर्न कर रहे थे, रेवेन्यू आ रहे थे उन लोगों के। तो कुछ दिनों बाद यूट्यूब क्या, क्या कर रहा है कि इन चैनलों को, जो छोटा छोटा चैनल है, उन चैनलों को 2 महीना, 3 महीना, 4 महीने के बाद डीमोनेटाइज कर रहा है, कोई भी रीजन डाल के कि आपके चैनल पर आपने ये सब्सक्राइबर जो ग्रो किया ये एक्टिव नहीं है, ये घट गया, इसलिए हम लोगों ने चैनल को डीमोनेटाइज कर दिया। आपका जो वॉच आवर्स था ये वॉच आवर्स गलत था, आप कहाँ से ख़रीदा था, हम लोग हमारा एल्गोरिदम इसे पकड़ लिया, इसलिए आपका वॉच टाइम घट चुका है, इसलिए हम लोग आपके चैनल को डीमोनेटाइज कर रहे हैं। अगर ऐसे रीजन नहीं मिलता है तो कहता है कि आपके इस वीडियो पर ये प्रॉब्लम है, उस वीडियो पर ये प्रॉब्लम है, इसलिए कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक के थ्रू हम लोग या फिर कॉपीराइट प्रॉब्लम के लिए हम लोग आपके चैनल को डीमोनेटाइज कर रहे हैं। और छोटा चैनल मोनेटाइजेशन फिर ऑन करने की बहुत सारे चैनलों पर ऑप्शन ही नहीं दिया जा रहा है, मतलब चैनल गया काम से। और कुछ चैनलों पर मोनेटाइज करने की फिर से अप्लाई करने की ऑप्शन मिल रहा है, वो लोग फिर से अप्लाई कर रहे हैं और चैनल को कुछ चैनल मोनेटाइज हो रहा है, कुछ चैनल नहीं हो रहा। नंबर थ्री, जो सबसे बड़ी बात है, अभी यूट्यूब पर मान लो 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख, 40 लाख वाला यूट्यूब चैनल सस्पेंड हो रहा है, डिलीट हो रहा है, टर्मिनेट हो रहा है। मान लो जो creator three years, four years, five years मेहनत करके अपने यूट्यूब चैनल को इतना अच्छे तरह से ग्रो किया, उनके चैनल पर ट्वेंटी लाख सब्सक्राइबर है और उनके पूरे फैमिली वही पर डिपेंडेंट है, वो इसको एक फुल टाइम जॉब की तरह ले रहा है। फिर भी तो फुल टाइम जॉब पर एक टाइम लिमिट होता है, छः घंटा, सात घंटा, आठ घंटा। लेकिन हमारे यूट्यूब पर जो यूट्यूब क्रिएटर है, यहाँ पर कोई टाइम लिमिट नहीं है। एक एक वक्त हम लोगों को पूरे दिन में अठारह घंटा, बीस घंटा तक काम करना पड़ता है। इतने मेहनत करके हम लोग एक चैनल को ग्रो करते हैं और उस चैनल पर हम लोग पूरी तरह से डिपेंडेंट हो जाते हैं और साइड पास हम लोग कुछ भी नहीं करते हैं। सिर्फ यूट्यूब पर हम लोग फुल टाइम बिताते हैं। हम लोग सोचते हैं कि ये सेव है, यहाँ से हमारा अच्छा खासा अर्न हो रहा है और हमारा पूरे फैमिली यहाँ पर डिपेंडेंट है, पूरे फैमिली अच्छी तरह से चल रहा है, मेरा भी लाइफस्टाइल अच्छी तरह से ग्रो हो रहा है। मान लो एक कार खरीद ली, उसका लोन अभी कंप्लीट नहीं हुआ, एक होम लोन लेके घर बना ली, उसका भी लोन ख़त्म नहीं हुआ, सब कुछ इसी यूट्यूब चैनल पर डिपेंडेंट था। तो इस तरह का चैनल को यूट्यूब टर्मिनेट अगर कर देगा तो वो क्रिएटर्स का क्या हाल होगा आप बताइए। मान लो उसकी घर में मम्मी है, डैडी है, ग्रैंड मदर है, ग्रैंडफादर है, उनका बीबी है, दो बच्चा है, पूरे फैमिली उन्हीं के ऊपर डिपेंडेंट है। इसी वक्त फाइव इयर्स के बाद अगर उनको इस जॉब से निकाला जाए, बोला जाए कि फिर आप दूसरी एक नया जॉब ढूंढो, यहाँ से आपको निकाला जाता है, आप यहाँ पर काम नहीं कर सकते, तो आप क्या करोगे? ये तो सुसाइड करने का बराबर है। यूट्यूब उन क्रिएटर को सुसाइड करने पर मदद कर रहा है। ये एक तरह का क्राइम है। आप एक क्रिएटर्स को इंसिस्ट कर रहे हो कि तुम सुसाइड कर लो, मर जाओ, हमारा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमको सिर्फ रुपये से मतलब है। आप लोगों को पता होगा कुछ दिनों से ऐसा चल रहा है, बहुत सारे बड़े-बड़े चैनल, एक फोर मिलियन वाला चैनल टर्मिनेट हो गया था, धर्मेंद्र सर ने उसका वीडियो बनाया था, मनोज दे ने भी उसका वीडियो बनाया था। वो क्रिएटर जो यूट्यूब को ट्वीट किया था उस ट्वीट को मैंने रिट्वीट भी किया था। उसके बाद एक दो मिलियन वाला चैनल फिर से टर्मिनेट कर दिया गया।
अभी दो दिन पहले फिर से मनोज दे ने और धर्मेंद्र सर ने एक वीडियो बनाया, वहाँ पर और एक चैनल टर्मिनेट कर दिया गया। उनका डेढ़ मिलियन सब्सक्राइबर था, एक ही चैनल था, पूरी फैमिली उसी पर डिपेंडेंट था। चैनल का नाम अभी मुझे याद नहीं आ रहा है, शायद ये गवर्नमेंट गवर्नमेंट का जो सब कुछ पॉलिसी होता है ना, ये पासपोर्ट, आधार कार्ड ये कैसे बनाता है, इसी के ऊपर वो क्रिएटर वीडियो बनाता था। तो उनको कहा गया, उन्होंने एक पासपोर्ट के ऊपर वीडियो बना था, बोला गया कि इसी पासपोर्ट पर अपने कम्युनिटी गाइडलाइंस पर एक साइबर बुलिंग का जो क्राइम होता है, बोला गया कि इस कम्युनिटी गाइडलाइंस के आपने उल्लंघन की है, इसलिए आपके चैनल को टर्मिनेट कर रहा है हम लोग। और उनको अप्लाई करने का मौका भी नहीं दिया। और एक फाइनल बात बता दूं, जो फोर मिलियन वाला सब्सक्राइबर चैनल था ना, पहले टर्मिनेट हुआ था, वो चैनल वापस लाने के लिए बहुत सारे क्रिएटर ने मदद की उनकी, बहुत कुछ वहाँ पर किया गया, यूट्यूब टीम के साथ बात किया गया, लेकिन वो चैनल यूट्यूब वापस नहीं दी। मेरे को तो लग रहा है कि ये जो डेढ़ मिलियन वाला सब्सक्राइबर चैनल दो दिन पहले टर्मिनेट हुआ, इसे भी यूट्यूब वापस नहीं देगा। तो आप सोचिए, इन लोगों का पहुंच बहुत दूर तक है, यूट्यूब के साथ इनका पहुंच अलग तरह का है, क्योंकि इनके पास 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख सब्सक्राइबर है। तो अगर इनके साथ यूट्यूब ऐसा कर रहा है, तो जिनके पास मान लो अभी अभी जिनका चैनल मोनेटाइज हुआ, ये टू के या फिर फाइव के सब्सक्राइबर है, टेन के, ट्वेंटी के, थर्टी के, फिफ्टी के तक सब्सक्राइबर है, उन लोगों के बातें तो यूट्यूब सुनेगा ही नहीं और उन लोगों को कोई मदद भी नहीं करेगा। मतलब अगर आपके पास टेन के, ट्वेंटी के, थर्टी के, फिफ्टी के तक सब्सक्राइबर है, अगर आपके चैनल को यूट्यूब ने टर्मिनेट कर दिया तो आप सोच लो कि आपका चैनल गया काम से, वो चैनल फिर वापस नहीं आ सकता, कोई भी नहीं ला सकता। सॉल्यूशन क्या है, अभी मैं ये बताने जा रहा हूँ। सॉल्यूशन ये है कि आपके पास अगर एक यूट्यूब चैनल है और वो चैनल मान लो एक महीना हुआ या फिर दो महीना हुआ मोनेटाइज हुआ, तो आप एक सेकंड चैनल तुरंत क्रिएट कर लीजिए यूट्यूब पर, और एक सेकंड चैनल आप बना लीजिए। ये होगा आपके लिए एक backup channel, और उस चैनल को भी बहुत जल्द आप ग्रो करने की कोशिश करें पूरी मेहनत के साथ। ऐसे यूट्यूब पर आपको मिनिमम दो नहीं थ्री चैनल बनाना चाहिए अलग-अलग कैटेगरी का, जिस पर आप इंटरेस्टेड हो।
अगर फुल टाइम यहाँ पर काम करना चाहते हो, यहाँ से ही कमाई करके आपका फैमिली मेंटेन करना चाहते हो तो एक चैनलों पर पूरे डिपेंडेंट होके मत बैठो। मेरे पास दो चैनल है, अभी मेरा दो महीने के अंदर और भी दो चैनल लॉन्च होने वाला है। एक मेरा Raju Maiti ब्लॉग्स चैनल और एक मेरा डांस ट्यूटोरियल चैनल। ये ज़रूरी है, अगर आपका मेन चैनल टर्मिनेट हो गया तो ये backup channel आपको कुछ आशा देगा। इसके ऊपर आप थोड़ा बहुत डिपेंडेंट हो सकते हो, पूरी तरह से आप टूट नहीं जाओगे। जिन लोगों का अभी ये दो तीन चैनल मैंने बताया ना, इनके पास एक ही चैनल था, इनके पास कोई ऐसा backup channel नहीं था। चाहे आप जो backup channel बनाओगे उसके ऊपर आपका नॉलेज हो या फिर ना हो, फिर भी आप यूट्यूब पर सीख के एक चैनल बना लीजिए। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, एक साथ मत बनाइए। अगर पहले का चैनल आपका मोनेटाइज हो गया, अच्छा खासा चल रहा है तो आप बना लीजिए, अगर यहाँ पर आप रहना चाहते हो। और दूसरी बात, ये हो सके तो बहुत ही अच्छा होगा, आपके पास एक ही चैनल होगा तो ठीक है, आपको साइड में और भी कुछ करना पड़ेगा। अगर आपके फैमिली का कोई बिजनेस है वो ज्वाइन करो, अगर आप कोई पार्ट टाइम दूसरा जॉब करना चाहते हो तो वो करो, अगर आप कोई ऐसे कल्चर में हो, सिंगिंग सिखाते हो तो सिखाओ, बंद मत करो। डांस करते हो तो करो, बंद मत करो। अगर आप एक स्पोर्ट्समैन हो तो स्पोर्ट्स पर भी ध्यान दो, वहाँ पर थोड़ा बहुत अगर कमाई होता है तो वहाँ पर भी जाओ, काम करो। सिर्फ यहीं पर मत बैठे रहो। बस यही एक वीडियो आपके लिए ज़रूरी वीडियो आपके लिए बनाना था। आप वीडियो को पूरे देखिए, उसके बाद मुझे कमेंट करके बताइए कि मैं सही हूँ या गलत। अगर सही हूँ तो वीडियो को एक लाइक करते हुए शेयर ज़रूर कर देना, दूसरे लोगों का भी हेल्प हो जाएगा। अगर मैं गलत हूँ तो वीडियो को एक डिसलाइक करके उल्टे सीधे गालियाँ दे दो कमेंट करके। ओके, बस आज के लिए मैं चलता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।